नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। आज के इस खबर में हम आपको चिराग पासवान की जिंदगी से जुड़ी कुछ बातें बताएंगे। चिराग पासवान, जी हां, केंद्रीय मंत्रिमंडल में सितारे बनकर चमके हैं चिराग पासवान। Modi 3.0 जो कैबिनेट मंत्रालय है उसमें चिराग पासवान को जगह दी गई है। चिराग पासवान पहले Bollywood में काम करना चाह रहे थे। Bollywood में फ्लॉप होने के बाद चिराग पासवान ने राजनीति में एंट्री मारी और अब चिराग पासवान सियासत में हिट चेहरा बनकर उभरे हैं। बता दें कि चिराग पासवान अपने पिता की विरासत को संभाल रहे हैं। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं चिराग पासवान। साथ ही नीतीश कुमार के साथ भी उनकी नजदीकियां और प्रधानमंत्री Modi के साथ उनकी नजदीकियां अब जग जाहिर हो रही हैं। बता दें कि चिराग पासवान ने कहां से पढ़ाई की है, उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, आज के इस खबर में हम आपको इन्हीं सब बातों की जानकारी देंगे। लेकिन उससे पहले कुछ और भी जानकारियां हम आपसे साझा करेंगे। बिहार में चिराग पासवान का नाम अब साफ तौर पर युवा नेता के नाम पर उभर कर आ रहा है। चिराग पासवान नेशनल क्रश होने के साथ साथ राजनीति के धुरंधर भी माने जा रहे हैं और यही कारण है कि इस बार के लोकसभा चुनाव के बाद चिराग पासवान सुर्खियों के बीच छाए हुए हैं, सियासी राजनीतियों को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। क्या आपको साल 2004 व 2005 में रामविलास पासवान का वो दौर याद है? केंद्र में यूपीए के नेतृत्व में और फिर 2005 में बिहार चुनाव में पासवान ने यूपीए का हिस्सा होते हुए राष्ट्रीय जनता दल के खिलाफ चुनाव लड़ा था। कुछ ऐसे ही तेवर अब उनके बेटे चिराग पासवान बनाते नजर आ रहे हैं। चिराग के बारे में कुछ रोचक फैक्ट के साथ ही हम आपको बताएंगे कि कैसे वो अपने पिता की राह पर चल पड़े और क्यों सुर्खियों में बने हुए हैं। चिराग पासवान का समीकरण क्या है वो भी जान लेना जरूरी है। लोजपा रामविलास ने बिहार चुनाव में गठबंधन, सीट बंटवारे और चुनावी सियासत पर तमाम फैसले लेने का अधिकार युवा नेता चिराग पासवान को सौंप दिया था। अब चिराग पासवान सारी जिम्मेदारियां बखूबी निभा रहे हैं। पिता के जाने के बाद अपने पार्टी को चिराग पासवान ने बखूबी संभाल के रखा और उसी का परिणाम इस बार के लोकसभा चुनाव में चिराग पासवान को मिला। पांच सीटें दी गई और पांचों सीट पर 100% स्ट्राइक रेट के साथ चिराग पासवान ने फतेह हासिल की। चिराग पासवान का रुख जीतन राम मांझी की तरफ नरम है, लेकिन नीतीश कुमार की तरफ सख्त है। पर अभी का जो नजारा है ये कुछ और ही है। अब नीतीश कुमार और चिराग पासवान दोनों ही एनडीए के साथ हैं और दोनों के बीच की नजदीकियां काफी बढ़ गई। चिराग पासवान के सितारे इन दिनों काफी चमके हुए हैं। चिराग पासवान अब केंद्र में मंत्री हैं। पहली बार केंद्रीय मंत्रिमंडल में उनको शामिल किया गया है। साथ ही हाजीपुर सीट, ये वही सीट थी जहां से विवाद हुआ, पारिवारिक कलह हुआ, चाचा भतीजे की लड़ाई देखने को मिली, लेकिन चिराग पासवान पर एनडीए ने भरोसा जताया और चिराग पासवान ने 100% स्ट्राइक रेट के साथ हाजीपुर से भी जीत हासिल की। अब रामविलास पासवान की दूसरी पत्नी के संतान है चिराग पासवान, जिनकी तीन बहनें हैं। 2019 में आम चुनाव के दौरान जो शपथ पत्र चिराग ने भरा था, उसके मुताबिक उनकी शादी नहीं हुई थी और वो पटना में स्थानीय रूप से रहते हैं। और ऐसे में चिराग पासवान अभी भी बैचलर हैं और बैचलर होने के साथ साथ क्रश भी हो गए हैं। जी हाँ, चिराग पासवान को लड़कियां पागलों की तरह चाहती हैं। शायद यही कारण है कि सोशल मीडिया पर लगातार चिराग पासवान सुर्खियों में। राजनीति के साथ ही चिराग पासवान एनजीओ से भी जुड़े हुए हैं, ये बहुत कम लोग जानते हैं। बच्चों की शिक्षा के लिए वो चिराग पासवान फाउंडेशन नाम से एनजीओ भी चलाते रहे हैं। इसके अलावा चिराग का रोजगार नाम से भी उनका एक एनजीओ है। चिराग खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रशंसक बता चुके हैं और कह चुके हैं कि वो मोदी के गुजरात मॉडल से काफी प्रभावित रहे थे, इसीलिए उन्होंने भाजपा के साथ गठबंधन में जाने का मन भी बनाया था और अब बीजेपी के साथ चिराग पासवान का नाम भी जोड़ा जाता है। नरेंद्र मोदी के हनुमान हो गए हैं चिराग पासवान और यही कारण है कि नरेंद्र मोदी भी बढ़ चढ़कर प्यार लुटाते हैं चिराग पासवान पे। चिराग पासवान गुजरात की तरह ही बिहार के विकास की नजरिए भी रखते हैं, लेकिन वो हर हाल में बीजेपी के साथ नहीं है, ये कहना भी गलत होगा, क्योंकि चिराग पासवान अब बीजेपी के साथ, एक दौर वो था जब चिराग पासवान बीजेपी के खिलाफ थे, बीजेपी के खिलाफ उन्होंने कुछ नहीं कहा था, लेकिन जब उनका बंगला खाली कराया गया था तब चिराग पासवान के अंदर काफी नाराजगी देखने को मिली थी। वहीं अब हम आपको बता दें कि चिराग पासवान जो है वो कहाँ से पढ़ाई की है उन्होंने, ये भी जान लेना जरूरी है। दरअसल चिराग पासवान ने इंजीनियरिंग कर रखी है, साथ ही साथ वो एक फैशन डिजाइनर भी रह चुके हैं। इसके बाद उन्होंने राजनीति में आने से पहले फिल्मी दुनिया में अपना किस्मत आजमाया, हालांकि वहां पर उनकी किस्मत नहीं चमकी, लेकिन राजनीति में चिराग पासवान अब मंझे हुए खिलाड़ी माने जा रहे हैं। darsh news पर फिलहाल के लिए इतना ही। देश, दुनिया और बिहार झारखंड की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए बने रहे darsh news के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही हमारे Facebook, Instagram और Twitter पेज को भी फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।